उदाहरण एक एक कमरा घनाभ के आकार का है, जिसकी लंबाई 12 मीटर, चौड़ाई 8 मीटर और ऊंचाई 4 मीटर है। यदि पुताई कराने की दर सात रुपये प्रति वर्ग मीटर है तो कमरे की चारों दीवारों और छत की पुताई करवाने में कितने रुपए खर्च होंगे?
बच्चों, मान लीजिए कमरे की लंबाई स्मॉल एल बराबर 12 मीटर, चौड़ाई बी बराबर 8 मीटर एवं ऊंचाई एच बराबर 4 मीटर। बच्चों, हमें कमरा जो कि घनाभ के आकार का है उसके दीवारों का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो कमरे, कमरा घनाभ आकार का है, इसलिए कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल क्षेत्रफल बराबर आधार का परिमाप गुणित ऊंचाई।
तो बच्चों, कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल हमने देख लिया। आधार का परिमाप गुणित कमरे की ऊंचाई बराबर दो ब्रैकेट में एल धन बी गुणित एच। बच्चों, आइए अब हम एल, बी और एच का मान रखें तो ये हो जाएगा दो गुणित कोष्टक के अंदर बच्चों एल का मान हमारे पास था बारह और बी का मान जो कि चौड़ाई है वो था आठ और एच जो कि कमरे की ऊंचाई को व्यक्त करता है उसका मान है चार। तो यदि हम इसका गुणा करें बच्चों तो क्या हो गया? बारह और आठ बीस, बीस गुणित दो चालीस और चालीस का चार से गुणा एक सौ साठ वर्ग मीटर। बच्चों, आइए अब हम छत का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो छत का क्षेत्रफल क्षेत्रफल बराबर, बच्चों ये लंबाई छत का जो क्षेत्रफल है वो लंबाई गुणित चौड़ाई के बराबर होगी, अर्थात इसको हम लिखेंगे एल गुणित बी। अब बच्चों एल का मान कितना है देखिए बारह और बी का मान है आठ, तो बारह अट्ठे छियानवे वर्ग मीटर। इसलिए कुल क्षेत्रफल जिसमें पुताई करवाना है बराबर, तो बच्चों हमको पुताई कहां कहां करवाना है? चारों दीवारों पर और साथ में छत पर। तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल बच्चों हमने देखा 160 वर्ग मीटर और छत का जो क्षेत्रफल है वो छियानवे वर्ग मीटर है। तो कुल जो क्षेत्रफल आएगा वो होगा 160 धन छियानवे बराबर दो सौ छप्पन वर्ग मीटर।
बच्चों, पुताई की दर हमें दी हुई है जो कि सात रुपए प्रति वर्ग मीटर है। इसलिए तो बच्चों, पुताई की दर हमको दी हुई है सात रुपये प्रति वर्ग मीटर है। अतः छत सहित कमरे की पुताई कराने का खर्च बराबर कुल क्षेत्रफल जिसमें पुताई करवाना है। गुणित पुताई की दर, जो कि बच्चों सात है। तो ये हो गया कुल क्षेत्रफल कितना हमने बच्चों कैलकुलेट किया था, ये था टू फाइव सिक्स दो सौ छप्पन गुणित सात। हम जब दो सौ छप्पन में सात का गुणा करते हैं बच्चों तो हमारे पास कैलकुलेशन आता है एक हजार सात सौ बयानबे रुपए। तो बच्चों, इस प्रकार हमने देखा कि एक कमरा जिसकी लंबाई 12 मीटर, चौड़ाई 8 मीटर और ऊंचाई 4 मीटर है, उसके चारों दीवारों और छत की पुताई कराने का खर्च एक हजार सात सौ बयानवे रुपये आया। और इस प्रकार हमने इस प्रश्न का हल कर लिया। करके देखें।
कुछ मित्रों के साथ अपनी कक्षा की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई को मापकर ज्ञात कीजिए कि पहला, कमरे की खिड़कियों, दरवाजों के क्षेत्रफल छोड़कर कमरे की दीवारों का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। दूसरा, इस कमरे में पुताई करवाना हो तो कुल कितने क्षेत्रफल की पुताई करानी होगी। तीसरा, आपके शहर अथवा गांव में पुताई की दर कितनी है? उस दर से कमरे की दीवारों पर पुताई कराने में कितना खर्च करना पड़ेगा?